Hello everyone, I am your teacher for this question. Let me explain this question to you now. Find the largest number which divides 245 and 1029 leaves reminder 5 in each case. यहाँ पर आपको क्या पूछा गया है? देखिए. Find करना है largest number which divides 245 and 1029 leaves reminder 5 in each case. तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले आप क्या करेंगे? Firstly, 5 subtract from 245 and 1029. 245 and 1029 से आप 5 को subtract करा लेंगे. तो आपका देखिए, यहाँ पर आजाएगा 245 minus 5, आपका आजाएगा 240. इसी तरह 1029 minus 5 कराएंगे तो आपका आजाएगा 1024. तो यहाँ पर देखिए, now यहाँ पर हम find करेंगे, find the HCF, HCF highest common factor of 240 and 1024. तो HCF निकालने के लिए सबसे पहला आपको इसके factor करने पड़ेंगे, तो आपका factor हो जाएगे यहाँ पर, देखिए, यहाँ पर factor करेंगे, 24, 0 के, तो यहाँ पर सबसे पहले 2 से divide करेंगे आप, 2 से divide करने पर आपका 212 हो जाएगा and 224 यहाँ आपका 120 हो जाएगा, फिर 2 से करेंगे डिवाइड आपका ये 60 हो जाएगा फिर आप 2 से करेंगे तो आपका ये 30 हो जाएगा फिर आप यहाँ पे 2 से करेंगे तो आपका ये 15 हो जाएगा फिर आप यहाँ पे 3 से करेंगे तो आपका 5 हो जाएगा तो यहाँ पर आ जाएगा 2, 5, 6, फिर आप यहाँ पर 2 से डिवाइड करेंगे, तो आपका आ जाएगा 1, 2, 8, फिर आप यहाँ पर 2 से डिवाइड करेंगे, तो आपका आ जाएगा यह, 6, 4, फिर यहाँ पर 2 से डिवाइड करेंगे, तो आपका आ जाएगा यह, 3, 2, फिर आ आप 2 से डिवाइड करेंगे तो आपका 8 आ जाएगा next आप 2 से डिवाइड करेंगे तो आपका 4 आ जाएगा फिर आप 2 से डिवाइड करेंगे तो आपका 2 आ जाएगा last में आप 2 से डिवाइड कर देंगे तो आपका 1 आ जाएगा तो यहाँ पे देखिए factor आपके निकल के आजाएंगे 2, 4, 0 के आपके factor निकल के आएंगे 2 into 2 into 2 into में आपका आजाएगा 3 into 5 इसी तरह आपका 10, 2, 9 के आपके factor निकल के आजाएंगे 2 into 2 into 2 into 2 into 2 and 2 into 2 into 2 into 2 आपके हो जाएंगे यहाँ पे देखिए आपका HCF जब हम निकालेंगे HCF आपका हो जाएगा यहाँ पे देखिए यहाँ पे 2, ने दोनों के अंदर तो आपका यहाँ पे 2 आ जाएगा फिर आपका 2 कोमन है तो फिर आपका 2 आ जाएगा देखिए फिर 2 कोमन है तो आपका नाव यहाँ पर देखे चैक करेंगे हम चैक करेंगे यदि हम 245 को डिवाइड करते हैं 16 से तो यह आपका आ जाएगा is equal to 30 plus 5 जो कि 5 आपका हो जाएगा डिमाइंडर यह आपको यहाँ पर पूछा गया था इसी तरह आप चैक करेंगे 1029 को डिवाइड करेंगे आप 16 से तब आपका हो जाएगा यहाँ पर देखिए 1029 डिवाइड बाइ 16 is equal to आपका आ जाएगा 64 plus 5 5 आपका क्या हो जाएगा यह आपका डिमाइंडर हो जाएगा 16 is the required value. I hope you understood the explanation. Thank you.